हेलो नमस्कार Dear students, और जितने भी खास करके जो लिटरेचर के लवर्स हैं या अगर वो लोग ग्रेजुएशन या फिर मास्टर्स की यदि वो तैयारी कर रहे हो, या फिर यदि वो लोग कहीं पीजीटी या फिर टीचर से संबंधित अगर वो तैयारी कर रहे हो, या फिर नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हो, उन सभी के लिए आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। और मैंने पहले ही लिखा है कि वर्ल्ड्स बेस्ट एक्सप्लेनेशन, तो मैंने पूरी जान झोंक दी है ताकि इस पूरे जो ये play है उस play के एक एक चीज को हम आपको कवर करें। ऐसा नहीं है कि 8-10 मिनट में आपको ऊपर ऊपर कहानी सुना करके हम आपका समय भी ले लें और आपको इससे कोई लाभ भी ना हो। तो वीडियो के अंत तक बनेंगे और पहले पार्ट से आपको समझ में आ जाएगा कि दूसरा पार्ट जल्द आना चाहिए। तो रेडी हैं, चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे प्यारे विद्यार्थियों, बिल्कुल आराम से, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। आज हम पढ़ेंगे Othello, जो William Shakespeare की बहुत प्रसिद्ध एक कह सकते हो कि play है, एक ड्रामा है जिसके ऊपर ढेर सारी मूवीज बन गई है। यहाँ तक कि आप यदि आप हिंदी में देखोगे तो हिंदी में भी ओमकारा जैसी मूवीज आपको बनाई गई इसी के ऊपर, और यूट्यूब पर भी ढेर सारे एक्ट और ढेर सारी मूवीज है Othello के नाम से। इसमें आज हम पढ़ेंगे Introduction और खास करके characters के बारे में, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है Dear students, क्योंकि यहाँ से कैरेक्टर स्केच का आपको क्वेश्चन आता ही आता है Othello से। तो आइए देर ना करते हुए हम लोग डायरेक्ट फोकस करते हैं Othello के कहानी पे। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले जान लो Othello क्या है, एक ट्रेजेडी है। एक क्या है प्यारे विद्यार्थियों, एक ट्रेजेडी है। ट्रेजेडी का मतलब आप समझ सकते हैं एक ऐसा play जिसका कंक्लूजन ट्रेजिक होता है, यानी कि सॉरोफुल होता है। Sorrowful conclusion of a play is called tragedy, यानी कि अंत में बड़ा दुखद अंत होगा, इसका कोई सुखद अंत होने वाला नहीं है। जैसे हम लोग फिल्में देखते हैं ना, तो अंत देखते हैं, अंत भला तो सब भला, अंत में सब कुछ अच्छा हो जाता है, लेकिन यहाँ ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है। प्यारे बच्चों, ये play है William Shakespeare महान, जिनको फादर ऑफ इंग्लिश ड्रामा कहा जाता है, उनके द्वारा। और थोड़ी सी बात करते हैं कहानी में इस play के बारे में। देखिए, play का एक और सब टाइटल है जिसको कहते हैं Moor of Venice, Moor of Venice या द ट्रेजेडी टू Othello. यहाँ जो मूर शब्द है बेटा, ये अफ्रीकन है। इस मूर का मतलब होता है, अगर आप बुक पढ़ोगे तो हबसी कहा जाता है। हबसी का मतलब आप समझ सकते हैं निग्रो, यानी कि जो बिल्कुल काले कलोठे लोग होते हैं, बिल्कुल काला, समझ रहे हैं ना, जैसे कि आप हॉलीवुड के मूवीज में देखते हो एकदम काला कुलूटा मोटे मोटे ओठ वाले जो व्यक्ति होते हैं, अफ्रीकन लोग, उनको कहा गया है मूर। और आगे बढ़ते हैं, डेट ऑफ कंपोजिशन, इसकी रचना की गई थी 1604 के समय और ये मैलोन के द्वारा इस बात को बताया गया कि 1604 में इसका कंपोजिशन हुआ था। पब्लिकेशन को लेकर के कब प्रकाशित किया गया था, यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है। डाउट इसलिए है कि कहीं कहीं पे लिख रहा है 1622 और कहीं कहीं पे 1623, लेकिन ज्यादातर फेवर किया जा रहा है 1623 को, जिसको फर्स्ट फोलियो में पब्लिश किया गया था, एक मैगजीन में कह सकते हैं। सोर्स की बात करें, यानी कि William Shakespeare ने ये जो Othello की कहानी है, ये कहानी कहाँ से ली है। देखो, हम कभी-कभी पढ़ाते समय क्लास में बच्चों को बोल देते हैं कि William Shakespeare बटा कॉपी पेस्ट करने में बड़ा माहिर थे, इधर से उठा के इधर, इधर से उठा के इधर, क्योंकि वो ज्यादा एजुकेटेड थे नहीं, महज ट्वेल्थ किए हुए थे, तो जाहिर सी बात है बहुत बड़े-बड़े लेखकों को संदेह होता था कि इतना बड़ा-बड़ा इंसान ये नोबेल्स, ये जो है play, इतने सारे सोनेट्स, इतने सारे पोएम्स कैसे लिख सकता है। तो बहुत सारे डाउटेड इनके राइटिंग्स भी हैं, उस पर खैर बाद में चर्चा करेंगे। Overall this story of this play has been taken from Hecatomythi. Hecatomythi ये एक वर्ड है, इटालियन वर्ड है, जिसका मतलब होता है हंड्रेड फेबल्स ऑफ गिराल्डी सिंथियो। आप ये गिराल्डी सिंथियो का नाम याद रखना ओवरऑल कि गिराल्डी सिंथियो एक इटालियन नोबेलिस्ट थे जिन्होंने ढेर सारे कहानियां लिखी, उसी कहानी में से एक था Othello. फर्स्ट पब्लिश इन्होंने इसको किया था मोंटेर गैली इन सिसिली, ठीक है, 1565 में ये इटली में पब्लिश किया गया था। वहीं से इन्होंने 1565 की कहानी को उठा के Othello बना लिया। वेल Dear students, आगे देखते हैं इस play की जो सेटिंग है, play की सेटिंग यानी कि अपनी वाली और हमारी वाली सेटिंग ना समझ लेना, play को कहाँ सेट किया गया है, किस सिनेरियो में सेट किया गया है, तो Venice and sea port in Cyprus. ये वेनिस जगह है वहां, और वहीं पे एक सी पोर्ट होता है। सी पोर्ट समझ रहे हो ना, बंदरगाह होता है समुद्र के किनारे, कहाँ पे, साइप्रस पे। एक्चुअली ये साइप्रस एक जगह है समुद्र के किनारे जहां पे कैस्टल होता है, किला, जहां सब लोग रहते हैं, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे आगे play में चल के। और वहां पे अटैक होने वाला था तुर्की का, जिसको टर्की हम इंग्लिश में कहते हैं, और कहानी वही है, सारा जाल बुना जाता है इस पूरी की पूरी ट्रेजेडी के। Dear students, now performed on the stage at White Hall on November 1st, 1604. इसको पहली बार परफॉर्म किया गया था, व्हाइट हॉल जगह है, नवंबर 1st 1604 में इसको परफॉर्म किया गया था। अगर देखा जाए तो it was written a few months earlier to, फ्यू मंथ्स अर्लियर, किसके फ्यू मंथ्स अर्लियर समझ जाएंगे, जब जेम्स फर्स्ट का बेटा, जेम्स फर्स्ट का जब राजा अभिषेक हुआ होने वाला था, उससे फ्यू मंथ अर्लियर, कुछ दिन पहले ही इसको उसी को एंटरटेन करने के लिए लिखा गया था। और ये जेम्स वन कौन था आप जानते हैं, एलिजाबेथ के बाद जो इंग्लैंड का राजकुमार बना वो जेम्स फर्स्ट था, उसी को एंटरटेन करने के लिए इस प्ले को लिखा गया था William Shakespeare के द्वारा। ओवरऑल इसका थीम क्या है? थीम है बेटा मैरिटल जेलिसी। मैरिटल जेलिसी का मतलब होता है बेटा पोस्ट को लेकर के जेलिसी। जैसे हम काबिल हैं कि हमें ये बनाया जाए और हमें ना बना के किसी और को हमारे जगह पे बना दिया गया तो हमें जेलिसी फील होगी। समझे कि नहीं समझे? कैसे देखते हैं मिर्जापुर में वो कहता है ना, समझे क्या, अरे हम काबिल हैं भाई, समझ रहे हैं, हम ये कर सकते हैं। वही कहानी अब उसको नहीं मिलता है तो जेलस फील करता है और रिवेंज के चक्कर में आ जा आता है कि ठुकरा के मेरा ये प्यार इंतकाम देखोगे। जिन जिन्होंने इसे ठुकराया है सबसे इंतकाम लेता है। कौन लेता है, कैसे लेता है, आगे देखेंगे। इसमें टोटल एक्ट रखे गए हैं पांच और टोटल सीन रखे गए हैं पंद्रह। ठीक है, अलग अलग एक्ट में अलग अलग सीन है। और जब मैं चैप्टर को यानी कि पूरे स्टोरी को प्यारे बच्चों जब मैं डील करूंगा तो आपको एक्ट वाइज लेकर के चलूंगा और एक एक्ट में मैं आपको सीन वाइज भी लेके चलूंगा, ताकि प्यारे बच्चों आपको डिटेल समझ में आए कि किस एक्ट के किस सीन में क्या क्या कांड हुआ था। नहीं तो पांच मिनट के अंदर में भी इस स्टोरी को सुना के खत्म किया जा सकता है, लेकिन मैं नहीं चाहता, because आप एग्जाम दोगे तो आपको एक एक चीजें अच्छी से आनी चाहिए, है ना। आनंद आ रहा होगा और प्यारे बच्चों मेहनत अच्छी लगी होगी, शेयर कमेंट जरूर करके बताना, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा characters की बात करेंगे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक एग्जाम के लिए। जो भी बच्चे जैसे सेकेंड ईयर ये ग्रेजुएशन में पढ़ना है, बिहार यूनिवर्सिटी, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में भी ये पढ़ना है, चाहे जिसके सेमेस्टर वाइज हो या फिर मान लो अगर ईयर वाइज, जैसा भी आपका सिस्टम होगा उस यूनिवर्सिटी का, अगर उसमें Othello है तो इससे बेस्ट Othello को कोई भी आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता है, जहां तक मुझे लगता है। थोड़ा देखो, अच्छी चीजें सीखने में समय लगता है प्यारे बच्चों, कम समय में सिखा देंगे, सवाल नहीं बनेगा तो फिर तुम्हें तकलीफ हो जाएगी। अब characters में सबसे पहले बात करते हैं Othello की। तो Othello क्या है? Othello इस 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 play का चीफ कैरेक्टर है, या कह सकते हो कि इस play का ये क्या है, हीरो है। हीरो है सर, हीरो है, लेकिन मुझे आ, नहीं लगता कि ऐसे लोगों को हीरो कहना चाहिए, जहां तक मैंने पूरा play पढ़ा, क्योंकि इसको खुद पे विश्वास ना होके किसी और पे भरोसा है।
तो हीरो होना चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, चीजों को अपने से जांचना और परखना चाहिए, लेकिन ये वो नहीं कर पा रहा है प्यारे बच्चों। आगे की कहानी को बढ़ाते हैं। जनरल होता है कहाँ? वेनेशियन मिलिट्री में। ये वेनेशियन मिलिट्री में, वेनिस के मिलिट्री में ये किस पोस्ट पे रहता है? जनरल के पोस्ट पे रहता है। इसे अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है, जैसे कि इसको मूर कह के बुलाया जाता है, इसको मॉरिश चीफ कह के बुलाया जाता है, ठीक है, लिप्स, मोटे लिप्स कह के बुलाए जाते हैं, and old black ram, ram का मतलब भेड़ा होता है, वो कह के, बारबेरी हॉर्स यानी कि एक बारबेरी का मतलब क्या होता है, कह सकते हैं कि आतंकी टाइप का है ना, घोड़ा है, माने काला कलूटा, माने बिल्कुल भी ये दिखने में हैंडसम नहीं है, जो आप समझ जाओ, सुंदर नहीं है। He is a born soldier कहा जाता है। वो भी कहता है कि जब मैं सात साल का था तभी से मेरे हाथों में तलवार थमा दिया गया एक सोल्जर के रूप में, फिर मुझे क्या पता कि how to love a lady, कैसे किसी लेडी, कैसे किसी महिला से प्रेम किया जाए, इसको कुछ भी नहीं पता। इसीलिए मैंने लिखा he is a born soldier since he was seven years age, he had been a soldier. सात साल की अवस्था से ही क्या था, एक सोल्जर था। The duke and senate trust in him a lot. जो ड्यूक होता है, जो स्टेट का मालिक होता है, आप राजा समझ सकते हो, और जो सीनेट होता है, जो भी सभा का मंत्रिमंडल जो भी बनाया गया, सब लोग बहुत ज्यादा ट्रस्ट करते हैं Othello में। एंड they think that कि Republic of Venice lies on the soldier shoulders of Othello, कि पूरा वेनिस का जो रिपब्लिक है वो Othello के कंधों पर ही निर्भर है। Othello इतना बड़ा वॉरियर होता है, आप कह सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अब कहानी में आगे बढ़ेंगे प्यारे बच्चों और देखेंगे अगला कैरेक्टर है डेस्डिमोना। तो हीरो को जान लिए ना, हीरोइन को जानना जरूरी है। और हीरोइन ये भी है सर खूबसूरत, मतलब क्या कहते हैं, निहायती खूबसूरत, जिस तरीके से इसके, ठीक है ना, इसके फिजिकल अपीयरेंस का जिस तरीके से एक्सप्लेनेशन किया गया है William Shakespeare से, आप इतना समझ जाओ ये परी है, परी से कम नहीं है, समझे, वो भी प्योर हार्टेड, एकदम कह सकते हैं नीट एंड क्लीन उस तरीके से। लेकिन सर वक्त की तकाजा देखिए, अंत में ये मर जाती है। तो हीरोइन है, डॉटर किसकी है, ब्रेबेंशियो की, लवर और वाइफ होती है Othello की। She shows true love, courage and loyalty for his husband. वो किस चीज को दर्शाती है? सच्चे प्रेम को, करेज साहस को, वफादारी अपने प्रियतमा, अपने हस्बैंड के प्रति है। शी गोज साइप्रस जाती है साथ देने के लिए अपने हस्बैंड का on the campaign against Turks. वहीं साइप्रस पे टर्की का आक्रमण होता है, उसी पर Othello को भेजा जाता है और Othello के साथ साथ कौन उसके साथ वहां पहुंचती है जिसका नाम है जी डेस्डिमोना। हालांकि थोड़ी देर बाद पहुंचती है लेकिन वहां जाती है और वहीं पे सारा जो चक्रव्यूह रचा जाता है जिसमें फंस जाती है डेस्डिमोना और, और भी सारे characters है। आगे देखो, शी इज किल्ड, उसे मारा जाता है उसके हस्बैंड के द्वारा ही। क्यों मारा जाता है आगे इस पे हम लोग चर्चा करेंगे ड्रामा में जा करके। She dies a victim to her lover, वो एकदम मर जाती है अपने प्रेम के एक गवाह के रूप में कि ऐसा प्रेमी शायद ही ना मिले। कहती है कि मुझे दुनिया में मैंने सबसे बड़ा पाप ये किया कि मैंने तन मन धन से सब तरीके से Othello को प्रेम किया। Othello पर ये पूर्ण रूप से इतना फिदा होती है कि पूछो मत। समझ रहे हो, पापा की परी किस पे फिदा हो गई? तो एक मूर पे, एक हबसी पे, एक मोटे होठ वाले काले कलूठे व्यक्ति पे कैसे फिदा हो गई, क्यों फिदा हो गई और फिर वो मर कैसे गई, सारी बातों को ड्रामा में जानेंगे। एक्साइटमेंट आपकी बढ़ी रहनी चाहिए प्यारे विद्यार्थियों। आगे देखते हैं इयागो। तो आपने हीरो देख लिया Othello, हीरोइन देख लिया Desdemona. Now it's time to know Iago the villain. ये क्या है, इस नोवेल का विलन है। ओथेलोज एंशिएंट कैप्टन, Othello के पहले का एक कैप्टन है, वेनेशियन आर्मी में रहता है। And he hopes for promotion but Othello promotes Cassio, so he wants revenge from both of them. वो प्रमोशन के चक्कर में रहता है Othello, सोचती कि मुझे प्रमोट करके कुछ बना दिया जाए, लेकिन कैसियो को वो प्रमोट कर देता है कौन, Othello, जिसके चक्कर में ये दोनों से रिवेंज लेता है, बदला लेता है, कैसियो से भी और Othello से भी। इयागो टुक मनी, पैसा भी लेता है। एक और कैरेक्टर है रोडरिगो, ये तो बकलोल है। कहते हैं ना कि प्यार में लोग क्या क्या नहीं लुटा देते हैं, है ना सर, बहुत कुछ है, कोई पैसे, कुछ के जमीन जायदाद, हवेली सारी लुटा देते हैं। वहीं ये पागल रहता है, इसको पता है कि डेस्डिमोना का सेटिंग जो है Othello से है, शादी भी हो गई है उसके साथ, वो भाग के शादी कर ली, फिर भी है ना सर आस, ओए होए इतनी खुशी, ये आशा लगाए रहता है कि आज नहीं तो कल डेस्डिमोना इसकी हो जाएगी। और हो क्यों ना, क्योंकि उसको इयागो कहता है कि मैं मैनेज कर दूंगा, तुम्हारी डेस्डिमोना से विवाह हो जाएगा, तुम मजे ले सकते हो डेस्डिमोना के साथ में। तो प्यारे बच्चों ये था सारी की सारी कहानी। अब नाउ कहानी को हम बढ़ाते हैं प्यारे स्टूडेंट आगे और characters के बारे में। ये he kills his wife Emilia, Iago की पत्नी होती है एमिलिया, जिसको मार देता है क्योंकि ट्रूथ बोलती है उसके बारे में। ही किल्स रोडरिगो, ये शैतान अपनी पत्नी को भी मारता है, रोडरिगो जिससे पैसे ऐंठता है उसको भी मार देता है। एंड इतना ही नहीं बाबू मेरे, ये इसके साथ साथ जो है मरने पे मजबूर कर देता है Othello को और मारने पे भी मजबूर कर देता है Othello को, जो अंत में जान ले लेता है डेस्डिमोना की। ओए होए, बड़ी दुखद कहानी है, लेकिन मैं सुनाऊंगा ना जिस भाव से आप भाव विभोर ना हो गए हैं तो कहना। अब बात करते हैं ब्रेबेंशियो का, जो फादर है डेस्डिमोना का, वेनेशियन सेनेटर है, मंत्रिमंडल का एक, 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 एक मेंबर है। He is a not happy at his daughter's decisions to marry Othello. वो बिल्कुल भी खुश नहीं रहता है कि उसके जो बेटी है डेस्डिमोना जो डिसीजन लेती है कि वो शादी करेगी किससे, Othello से। और वो Othello को वार्न भी करता है, सचेत भी करता है, ये कह के कि डेस्डिमोना बहुत ही चालाक धोखेबाज है। वह कहता है कि जो बेटी अपने बाप का ना हुई वो बेटी तुम्हारा क्या होगी। बात समझ में आया, ये कहता है Othello को। आगे कहानी को बढ़ाते हैं। नेक्स्ट characters रोड्रिगो, यही बकलोल व्यक्ति है जो क्या है, वेनेशियन नोबेल मैन है, लव करता है डेस्डिमोना से। ही इज अ कह सकते हैं मनीड फूल, पैसों का बेवकूफ होता है, चूंकि उसी से कैसे भी पैसा ऐंठता है कौन, इयागो। ठीक है, आगे वो अटैक कर देता है कैसियो को, किसके, on the promption of Iago, Iago के उकसाने पर कैसियो पे अटैक कर देता है। क्योंकि कहानी कुछ ऐसा त्रिकोणीय श्रृंखला में प्रेम मोहब्बत हो जाता है कि इयागो जब कैसियो पैसे मांगने लगता है इयागो से, तो इयागो कह देता है कि कैसियो से डेस्डिमोना की सेटिंग है और Othello यहाँ से जाने वाला है, तुम कैसियो को मार दो, फिर तुम्हारा एक रास्ता क्लियर हो जाएगा। और ऐसे भी Othello और डेस्डिमोना से प्यार व्यार करता नहीं, तो डेस्डिमोना तुम्हारी हो जाएगी। इसी चक्कर में ये कांड करता है, अटैक कर देता है और ही इज किल्ड, मार दिया जाता है। इसको कौन मार देता है, यागो। जब देखता है कि कहीं पोल ना खुल जाए, इस चक्कर में। कैसियो की भी बात कर लेते हैं। Othello का लेफ्टिनेंट है, इसको लेफ्टिनेंट पढ़ेंगे ना आए तो लाइयूटिनेंट, आप याद कर लेना, लेफ्टिनेंट पढ़ते हैं। वेनेशियन मिलिट्री में ये क्या है, लेफ्टिनेंट है, जिसको प्रमोट किसने किया है, he was promoted by Othello. Very good. वो प्लेज रोल करता है ट्रू फ्रेंड का Othello का। Othello का एक सच्चा मित्र के रूप में वो जो है ना, वो इस, इस पूरे play में वो एक्ट करता है कि Othello का सच्चा मित्र है। बहुत बार वो Othello की मदद करता है। इवन कभी-कभी डेस्डिमोना Othello की बात बिगड़ती है तो वही बीच का रास्ता बनता है। एक होता है ना जिंदगी में दोस्त, वो होता है। लेकिन क्या करोगे, समय का पहिया ऐसे घूमता है, ऐसे कंस्पायरेसी होती है, ऐसी षड्यंत्र का रचना किया जाता है कि इसमें सब फंस जाते हैं, ये भी फंस जाते हैं। Iago convinced Othello that Desdemona is in love with him. Iago convince करता है Othello को कि डेस्डिमोना किसके प्रेम में है, विथ हिम मतलब कैसियो के प्रेम में है।
ऐसे कन्विंस कर देता है Othello को। इसी चक्कर में, शक के चक्कर में, मैं सारा खेल इसमें जो है ना, सारा खेल डाउट का है, डाउट समझे। इसीलिए जिंदगी में डाउट नहीं होना चाहिए, क्लियर कट रहना चाहिए कि हमारा ये गोल है तो है। संदेह में रहोगे तो ऐसे ऐसे कांड करोगे, डाउट में मत रहो, जो डाउट हो पूछ लिया करो। अब बात करते हैं, he is appointed as the governor Cyprus after the death of Othello. बेचारे का पैर कट जाता है और अंत में Othello की जब डेथ हो जाती है, सुसाइड जब Othello कर लेता है, इसी को गवर्नर नियुक्त कर दिया जाता है। अब बियांका, इसका भी बड़ा अहम रोल है। बियांका एक प्रोस्टिट्यूट है, प्रोस्टिट्यूट मतलब होता है वैश्या, आप जानते हैं। ये कैसियो से प्रेम करती है, अंसी अग्रीज, वो अग्रीज हो जाती है कि हैंकरचीफ का वो कॉपी करेगी जो कैसियो उसको देता है। सर ये हैंकरचीफ जो है ना सर, बड़ी खतरनाक है सर, ये सारा कहानी का जड़ ये भी है, ये बड़ा खतरनाक है सर, इसलिए रुमाल देने वाली से बच के रहना दोस्तों। ये रुमाल क्या क्या कष्ट करा देता है, आप देखोगे ड्रामा तो समझ में आएगा। नाउ इमिलिया इयागो की पत्नी है और डेस्डिमोना की लेडी इन वेटिंग, उसकी एक तरीके से दोस्त, एक तरीके से नौकरानी है, इयागो की वाइफ है। वो सब बात जान जाती है उसकी पति, पति का जो वीक एक्टिविटीज होता है, दुष्ट क्रियाकलाप जो वो करता है Othello के प्रति, कैसियो के प्रति, रोड्रिगा और डेस्डिमोना के प्रति, उसको मार दिया जाता है उसके पति के द्वारा, जब वो पोल खोलना क्या कर देती है, शुरू कर देती है अपने पति के बारे में। एंड नेक्स्ट है वो है ड्यूक। तो ड्यूक कौन होता है? लीडर होता है वेनिस के सिटी का। वही Othello को पॉइंट करता है कि भैया तुम फोर्सेस को लीड करो और डिफेंड करो, किसको? वेनिस को, वेनिस को तुम बचाओ अगेंस्ट द टर्किश अटैक। जब साइप्रस पर अटैक होता है तो यही जो ड्यूक है वही Othello को भेजता है कि तुम वहां पे जाओ, सैनिकों को लीड करो और वेनिस को तुम्हारा बचाने का जिम्मा है। ये जब बात बिगड़ जाती है, जब भगा करके शादी कर लेता है Othello, या यूं कहो तो खुद वो भाग करके डेस्डिमोना जाती है, विवाह हो जाता है, पंचायती बैठता है, उसमें जो डेस्डिमोना का बाप है ब्रेवेंसियो, वो सारी बातें रखता है। तो ब्रेवेंसियो को समझाने का काम ड्यूक भी करता है कि बेटा एक्सेप्ट कर लो, शादी हो गई, अब बात खत्म। एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा क्योंकि Othello बहुत बड़ा वॉरियर है, सोल्जर है, इसलिए। अब थोड़े थोड़े से ये characters हैं, characters के थोड़े थोड़े से रोल्स हैं, तो ओवरऑल मैंने लिख दिया। जैसे ग्रंसियो है, ब्रेवेंसियो का जो ब्रदर है या कह सकते हो अंकल होता है किसका, डेस्डिमोना का, कि जब डेस्डिमोना और Othello का डेथ हो जाता है तो कहा जाता है कि सारी प्रॉपर्टी तुम्हारी हो गई, है ना। डेस्डिमोना का कजिन है जिसका नाम है लोडोविको, और एक है मोंटेनेगो। मोंटेनेगो कौन है? Othello का प्रेडिसेसर, Othello से पहले जो गवर्नर होता है वो होता है। अटेंडेंस, वही में बहुत सारे नौकर चाकर समझ जाओ, सिपाही लोग, और क्लाउन होता है एक तरीके से, एक जोकर होता है, जो हम लोग पढ़ेंगे कि इस प्रकार म्यूजिक वूजिक का इसमें इस्तेमाल किया गया है।
तो ओवरऑल प्यारे बच्चों यही मेन कैरेक्टर्स तो यहीं तक है, बाकी थोड़े बहुत इनका रोल है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का ये क्लास और ये स्पेशल वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा। थोड़ा समय लगता है प्यारे बच्चों मेहनत करने में, लेकिन अच्छा देंगे, सॉलिड देंगे, ताकि आपका एग्जाम अच्छे से। अब देखो ना, कोई भी आप कैरेक्टर स्केच इस बदौलत आप कर सकते हो। सबको अगर आप पैराग्राफ में लिख लो तो कैरेक्टर स्केच हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो थैंक यू वेरी मच, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में पार्ट टू जो होगा complete explanation scene wise act wise. Thank you very much, जय हिंद।